Nexon दो साल हो चुके हैं मुझे ये गाड़ी लिए हुए और मुझे लगता है कि ये सही टाइम है एक ओनरशिप रिव्यू बनाने का, क्योंकि लगभग तीस हज़ार किलोमीटर ये गाड़ी चल चुकी है। आज हम बात करेंगे मैंने ये गाड़ी क्यों ली बाकी गाड़ियों के मुकाबले, कुछ पॉजिटिव नेगेटिव्स की हम बात करेंगे। एक पॉजिटिव चलेगा, एक नेगेटिव चलेगा साइमल्टेनियसली, प्लस एक verdict दूंगा मैं इसकी लास्ट में कि आज अगर मुझको इतने पैसे फिर से मिल जाते हैं तो क्या मैं ये गाड़ी दोबारा चूज़ करूंगा या मैं किसी और गाड़ी के लिए जाऊंगा। और बिल्कुल लास्ट में हम बात करेंगे इस गाड़ी के सबसे बड़े पॉजिटिव और सबसे बड़े नेगेटिव की। तो लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा। सबसे पहली बात, मैंने ये गाड़ी क्यों चूज़ की। मेरे मन में ब्रेजा भी थी, मेरे मन में इको स्पोर्ट थी और मेरे मन में nexon भी थी। मेरे गाड़ी लेने से पहले एक महीना पहले मेरे ग्रुप में ब्रेजा आ चुकी थी। उसका मारुति गाड़ियों का वही एक टेस्ट रहता है, तो मैंने रिजेक्ट कर दी थी। अगर मेरे को मैनुअल भी लेनी होती, हालांकि मैंने ऑटोमेटिक ली है और इको स्पोर्ट में डीजल ऑटोमेटिक नहीं आती थी, अगर मेरे को मैनुअल भी लेनी होती तो भी मैं इको स्पोर्ट भी नहीं लेता। हालांकि ये कंपैरिजन वीडियो नहीं है तो इतना ही मैं बोलूँगा, उन गाड़ियों से मुझे ये अच्छी लगी, मैंने ये ले ली। अब हम बात करते हैं पहले पॉजिटिव की। मैंने बात की कैबिन, दो साल के बाद भी जब भी मैं इस गाड़ी में अंदर बैठता हूँ, कैबिन जब भी हम इसका देखते हैं तो आज भी बहुत ही अच्छा लगता है। इस सेगमेंट में किसी और गाड़ी में इतना अच्छा कैबिन आज भी नहीं है। अगर हम बात करें अब एक और नेगेटिव की, तो फ्रेशनेस जितनी इसकी कैबिन में है ना, उतनी <laughs> बार से गाड़ी सड़ा देती है। इसके जो सामने वाले जो टायर है ना, ये पीछे मड फेंकते हैं। हालांकि जो एक्सएम मॉडल है, जो सत्रह इंच के जो टायर हैं उन गाड़ियों में ये दिक्कत है, जो सोलह इंच के टायर हैं वन नाइन्टी फाइव प्रोफाइल के, उनमें ये प्रॉब्लम नहीं है। पॉजिटिव म्यूज़िक सिस्टम, बहुत ही ज़बरदस्त इसका म्यूज़िक सिस्टम है। मेरा एक दोस्त है, जब भी वो कोई नया सॉन्ग सुनता है, अगर उसको उसकी बीट अच्छी लगती है, उसके पास बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के ईयरफोन है, उस सॉन्ग को बीच में बंद करता है, मेरे को फ़ोन करता है कि चल चल के nexon में सुनते हैं इसको। इतना ज़बरदस्त इसका म्यूज़िक सिस्टम है। एक नेगेटिव की हम इसकी बात करते हैं, इसमें कुछ जो सॉफ्टवेयर है ना, वो कुछ ना कुछ इसमें प्रॉब्लम्स रहती हैं कभी ना कभी। कभी गाड़ी हम ऑन करते हैं, जो साइड मिरर है वो ऑटोमेटिकली ओपन नहीं होते हैं, गाड़ी बंद करो दोबारा चलाओ। कभी इसका हम रिवर्स गियर एंगेज करते हैं, कैमरा नहीं ऑन होता है, गाड़ी बंद करो फिर से चलाओ। एक दो बार मेरे साथ ये प्रॉब्लम भी आई है कि मैं इसको गाड़ी को स्टार्ट कर रहा हूँ, पुश स्टार्ट स्टॉप बटन है इसमें, तो ये गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हो रही है, मतलब सिर्फ इसकी सेल्फ लग रही है लेकिन वो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। उसके बाद क्या करना है, मेरे को दरवाज़ा पूरा खोलना, गाड़ी बंद करो, अनलॉक करो, दोबारा आके बैठो, तब ये स्टार्ट होती है। हालांकि ऐसा नहीं कि मेरे को दो साल में बार बार प्रॉब्लम आई, लेकिन एक दो बार एक दो बार ये कुछ ना कुछ मेरे को प्रॉब्लम्स आई है। कभी इसका इंफोटेनमेंट जो सिस्टम है उसमें हमारा फ़ोन कभी हम ब्लूटूथ ऑन करते हैं तुरंत कनेक्ट हो जाता है, कभी हम लगे ही रहते हैं पंद्रह मिनट बीस मिनट ये कनेक्ट ही नहीं होता। तो हाँ, ऐसी इतनी बड़ी बात नहीं है, लेकिन ये कुछ छोटी मोटी चीज़ें हैं, सॉफ्टवेयर रिलेटेड हैं। इतना मैच्योर सॉफ्टवेयर अभी तक इसका नहीं हुआ। हालांकि जो न्यू nexon 2020 आई है उसमें ये प्रॉब्लम्स कम हैं, हैं उसमें भी, लेकिन उसमें काफ़ी कुछ प्रॉब्लम्स जो हैं उन्होंने कम की हैं। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है, लाइक शेयर Subscribe, हाँ लाइक शेयर और Subscribe जरूर कर दिएगा चैनल को। बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, आप तक अच्छी अच्छी वीडियो फिर से लाते रहेंगे प्लीज़। तो पॉजिटिव की हम बात कर रहे थे, पॉजिटिव है अब इसका एसी यूनिट, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त एसी यूनिट है इसकी। अगर भयंकर गर्मी पड़ती है ना, भयंकर वाली मतलब 50 डिग्री टेम्परेचर वाली अगर गर्मी पड़ती है तो भी 10-15 मिनट आप इसको एसी को चलाइए, उसके बाद आप डेफिनेटली कूलिंग इसकी थोड़ी मतलब कम नहीं करना चाहेंगे, टेम्परेचर इसका थोड़ा बढ़ाना चाहेंगे, क्योंकि बहुत ही अच्छे तरीके से ये गाड़ी को ठंडी कर देता है। पीछे इसमें ब्लोअर दे रखे हैं सिर्फ, हालांकि अभी जो नई nexon 2020 आई है उसमें पीछे एसी दे रखा है उसमें, लेकिन फिर भी हमें उनकी कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही प्यारी इसकी जो है एसी यूनिट है। और अगर नेगेटिव की बात करें तो आज भी इस गाड़ी में अगर मैं अपनी सीट की हाइट बिल्कुल टॉप पे कर देता हूँ और मैं खुद भी थोड़ा अपर होके बैठता हूँ तो भी मुझे इसका बोनेट व्यू नहीं दिखता है। और दो साल चलाने के बाद भी मुझे ये प्रॉब्लम है। कभी टाइट स्पेस में अगर कहीं पार्किंग करनी है या अभी कहीं ट्रैफिक जाम में चल रहे हैं, बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक है, तो उसमें अगर हमें बोनेट व्यू दिख जाए तो काफ़ी अच्छा है। हालांकि नई nexon में ये प्रॉब्लम ठीक कर दी गई है, बहुत अच्छा उसका व्यू हो गया है। इसमें मुझे ये थोड़ी प्रॉब्लम लगी है। पॉजिटिव, कैबिन स्पेस बहुत अच्छा है। आज भी ये कैबिन स्पेस कोई गाड़ी इस सेगमेंट में नहीं दे पा रही है। तीन लोग यहाँ बैठ के आराम से, हम गए थे शिमला, शिमला से कुफरी, कुफरी से नारकंडा, गए भी थे आए भी थे। टोटल गाड़ी में पांच लोग थे, मैं ड्राइविंग कर रहा था। तीनों लोगों ने एक बार भी कोई कंप्लेंट नहीं की कि उनको पीछे कोई दिक्कत है। मेरी हाइट लगभग छः फीट है, एम्पल स्पेस यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी मेरा सिर जो है ऊपर नहीं टकरा रहा है। और जितने भी लोग आज तक बैठे हैं बहुत ही कंफर्टेबल, बहुत ही अच्छा सिस्टम है। शोल्डर स्पेस भी काफ़ी है, मतलब बहुत ही कंफर्टेबल गाड़ी है। थाई सपोर्ट वगैरह, औसम स्पेस, औसम पॉजिटिवनेस। नेगेटिव, रात के टाइम पे जो इसका लो लाइट बीम है, जो लो लाइट थ्रो है, बहुत ही पुअर है। जो प्रोजेक्टर लैंप इन्होंने दे रखे हैं ओल्ड nexon में भी, और अगर नई की बात करते हैं तो उसमें भी सेम यही केस है। दोनों का थ्रो लो लाइट में, जो लो बीम है उसकी बात कर रहा हूँ मैं, दोनों का थ्रो बहुत ही पुअर है। मैं भी सोच रहा हूँ कि इसको हम चेंज करा लेते हैं। तो ये प्रॉब्लम है यार, ये दिक्कत है, वाकई ये दिक्कत है। नेक्स्ट हमारा पॉजिटिव जो रहेगा पावर।
पावर बहुत ही ज़बरदस्त है इस गाड़ी में। कभी भी हम पुल करते हैं, किसी को ओवरटेक करना है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अलग अलग जो मोड्स दिए हुए हैं, स्पोर्ट्स, इको, सिटी, तीनों बहुत अच्छे से काम करते हैं। हालांकि मैंने जो इको मोड है बहुत कम यूज़ किया है, स्पोर्ट्स और सिटी में बहुत यूज़ करता हूँ। जी हाँ, वो डेफिनेटली वर्क करते हैं। अभी नेक्स्ट नेगेटिव की हम बात कर लेते हैं। नेगेटिव पॉजिटिव खैर हम जब बात कर रहे हैं तो आपको बता देता हूँ, एक वीडियो हमारे चैनल पे पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों की सेपरेट आ चुकी हैं nexon के बारे में, और वो हमने फ़नी तरीके से बनाई है। बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही अच्छी वीडियो बनी है, आप उनको चेकआउट जरूर कीजिएगा। आप चैनल पे जा सकते हैं या मैं उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो इसका जो नेक्स्ट नेगेटिव है, जो लाइट्स हैं, कई बार क्या होता है हम लाइट्स ऑन किए, हम रात को आए, गाड़ी खड़ी गई, लाइट्स ऑफ करना भूल जाते हैं और हम लॉक लगा के चले जाते हैं। तो इनकी जो लाइट्स हैं ये तो बंद हो जाती हैं, लेकिन जो डी आर एल्स हैं ना ये ऑन रह जाते हैं। और अगर कभी कभार ऐसा होता है पार्किंग स्पेस में रोशनी काफ़ी है, हमें दिखता भी नहीं है कि हमारी गाड़ी के जो डी आर एल्स हैं वो ऑन रह गए हैं, पीछे की जो बैक लाइट है, स्टॉप लाइट है, वो भी ऑन रह जाते हैं, तो उसकी वजह से बैटरी जो है ड्रेन हो जाती है। मेरे साथ एक बार ऐसा हुआ था। तो ये प्रॉब्लम है यार, उनको कर देना चाहिए। अगर हम पूरी गाड़ी को लॉक कर रहे हैं तो इसका फिर क्यों इसका सिस्टम ऑन रहता है, क्यों इसकी डी आर एल्स ऑन रहती हैं। तो एक छोटा सा नेगेटिव है, लेकिन ये कई बार प्रॉब्लम कर देता है। गाड़ी के जो नेगेटिव हैं वो ख़त्म हो गए हैं, पॉजिटिव की बात कर लेते हैं। बहुत ही अच्छा जो पॉजिटिव है, ग्राउंड क्लियरेंस 209 mm की इसकी ग्राउंड क्लियरेंस है। मैं आपको बता देता हूँ, देखिए अभी आप ये एरिया देख रहे हैं, इधर दिखाएं जी, ये एरिया जो देख रहे हैं ना, अगर मैं गाड़ी यहाँ से भी चलाता हूँ, ये, डेमोन्स्ट ये हो गई गाड़ी, ये हो गई स्पीड, ठीक है, डेमोन्स्ट्रेशन आपको दिखा रहा हूँ, और ये गई इस पत्थर के ऊपर से बुड़। दोस्तों हमने गाड़ी फोड़ दी है दोस्तों, सॉरी फॉर बैड जोक, लेकिन सोचा थोड़ा टाइम पास कर लेते हैं। अच्छा था, मतलब ग्राउंड क्लियरेंस बहुत अच्छी है, ऐसा नहीं कि उसके ऊपर से चले जाए, लेकिन आज तक मेरे को ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आई है कि मेरी nexon कभी नीचे कहीं भी किसी चीज़ से टकरा गई है, ऐसा आज तक नहीं हुआ। बहुत ही पावरफुल और बहुत ही अच्छी गाड़ी है जिसकी ग्राउंड क्लियरेंस 209 mm है। बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया कैमरामैन जो है वर्क कर रहा है। Thank you. सबसे पहले हमने बात की थी वीडियो के स्टार्टिंग में, हम एक सबसे बड़ा पॉजिटिव सबसे बड़ा नेगेटिव लेके चलेंगे जो मुझे इन दो सालों में इस तीस हज़ार किलोमीटर चलने में लगा है। तो गाड़ी सबसे पहले बनाई किस लिए गई थी, हम उसमें ट्रैवल करना होता है, उसकी क्या फील है, कितनी अच्छी गाड़ी चलती है, गाड़ी का प्राइमरी काम यही है। उसमें पावर विंडो है, उसकी क्या, उसमें जो फीचर्स दिए गए हैं, उसका म्यूज़िक सिस्टम कैसा है, उसकी सीट कुशनिंग कैसी है, वो सब बाद की बातें हैं। सबसे पहले तो हमें गाड़ी में ट्रैवल करना है, गाड़ी की हैंडलिंग कैसी है वो इम्पोर्टेंट है, गाड़ी गड्ढों पे से कितने अच्छे तरीके से जाती है वो सबसे इम्पोर्टेंट है।
हमारे कंट्रोल में गाड़ी कितनी है, उसका सस्पेंशन कैसा है, वो सबसे बड़ी बात है। और इस गाड़ी में सबसे बड़ी पॉजिटिव चीज़ें यही हैं। राइडिंग क्वालिटी में हम अक्सर बोलते हैं कि इको स्पोर्ट इससे आगे है, जी नहीं, इको स्पोर्ट इससे आगे नहीं है, Nexon इको स्पोर्ट से आगे। और मैं ये आपको डायरेक्टली डेफिनेटली बोल सकता हूँ, मैंने इको स्पोर्ट भी बहुत ज़्यादा चलाई है, मेरे फ्रेंड सर्कल में आज भी है, ब्रेजा भी है, Nexon भी है, एक दो गाड़ियाँ और है इसी सेगमेंट की। लेकिन सबसे अच्छी हम सब जो दोस्तों की सबकी जो राय है, Nexon की जो राइड क्वालिटी है औसम है, औसम। जो सबसे बड़ा पॉजिटिव, अगर हम सभी पॉजिटिव एक साइड रख दें और ये पॉजिटिव एक साइड रख दें, तो मैं ये कहूँगा कि ये गाड़ी राइडिंग में ना इसका आज भी कोई मुकाबला नहीं है। दो साल तीन साल इसको लॉन्च हुए हो चुके हैं। अब एक नेगेटिव की भी हमने बात की थी, अगर नेगेटिव की मैं बात करता हूँ, देखिए मैं यहाँ पे बैठ चुका हूँ, गाड़ी अब मैं चला रहा हूँ, मजबूत है, फाइव स्टार है, अच्छी बात है, लेकिन वो फाइव स्टार के साथ हमें क्या कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है, विजिबिलिटी। ये ए पिलर बहुत ज़्यादा थिक है, वो ए पिलर बहुत ज़्यादा थिक है, पीछे के जो पिलर हैं वो बहुत ज़्यादा थिक हैं, इस वजह से जब हम गाड़ी चलाते हैं तो विजिबिलिटी बहुत कम हो जाती है। अब मैं आपको एक चीज़ और दिखा देता हूँ। अगर मैं यहाँ पे बैठा हूँ, ठीक है, ये पिलर बड़ा हो गया, इसके साथ में ये हमारा मिरर आ गया, साइड मिरर। जब मैं गाड़ी चला रहा हूँ तो यहाँ से जो ब्लाइंड स्पॉट बनता है बहुत ज़बरदस्त है। कितनी ही बार, कितनी बार, मुझे तो याद भी नहीं है, कितनी ही बार बाइक वाला, कोई स्कूटर वाला, कोई साइकिल वाला, कोई पैदल चलता लोग, कोई भी इंसान है, कितनी बार मैं बचाऊं, क्योंकि मेरे को बहुत लेट वो दिखते हैं। हालांकि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप इसको कम कर दीजिए, लेकिन कुछ ना कुछ उनको सोल्यूशन करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं इसके डिज़ाइन में कोई ना कोई चेंज करना पड़ेगा, नहीं तो इसकी वजह से मेजर एक्सीडेंट हो सकता है। तो ये है तो थोड़ा बहुत नेगेटिव है, लेकिन मैं ये नहीं कहूँगा कि आप इसको कम कर दो। हाँ, कोई इसका सोल्यूशन निकाल दो कि इतने ही मजबूत रहे, लेकिन वो जो ब्लाइंड स्पॉट बन रहा है वो हट जाए। verdict आ गया है। अगर मुझे आज ये गाड़ी लेने का फिर से मौका मिले, जब मैंने ये गाड़ी ली थी मुझे लगभग साढ़े ग्यारह लाख में ऑन रोड पड़ी थी, एक्स जेड ए टॉप मॉडल है डीजल में। अगर मुझे आज फिर से वही पैसे मिल जाते हैं, फिर से मुझे कोई बोलता आप Nexon लोगे या किया भी आई हुई है, वेन्यू भी आई हुई है, और भी काफ़ी सारे मॉडल हैं, तो क्या मैं ये गाड़ी चूज़ करूँगा? डेफिनेटली मैं ये गाड़ी चूज़ करूँगा बाकी गाड़ियों के मुकाबले। हो सकता है कुछ कमियाँ, कोई भी प्रोडक्ट परफेक्ट तो नहीं होता है, तो वो भी परफेक्ट नहीं है, कुछ कमियाँ उनमें भी हैं, लेकिन अभी जो 2020 मॉडल आया है कुछ कमियाँ उन्होंने इसमें ख़त्म कर दी हैं। तो डेफिनेटली मैं इसके लिए जाऊंगा। अगर आप बाई करने की सोच रहे हैं तो आप डेफिनेटली इसके लिए जा सकते हैं। मेरी तरफ से Nexon को थम्स अप है। तो इस वीडियो में इतना ही, लाइक शेयर Subscribe कर दिया। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं और।